आज का दिन 13th of August 2020 और अभी दो बज के 36 मिनट हुआ है आज एक लाइफ ट्रेड वीडियो नहीं बना पाया तो अभी मैं सोच रहा था कि चलो लाइफ ट्रेड वीडियो तो नहीं बना पाया आज तो आपको ऐसे ही वर्बली बताया जाए और मेरे स्क्रेंशॉट दिखाया जाएं कि आज हमने क्या किया दो स्क्रेंशॉट आपको वीडियो के एंड में मिल जाएंगे मेरे एंट्री और एक्जिट के तो फ्रेंज हमने क्या किया था हमने भारतिय अटल को शॉट किया था 546 पे हमने इसको शॉट कर दिया था और जो स्टाप लॉस था वो फाइफ और नाइन पर रखा गया था रखा गया था और इसे के साथ जो हमने एक्जिट लिया है वो 53 2.40 के लिया है है कि तो पॉइंट फो जिरो पे हमने एक्जिट लिया है इसको चेंज करते हैं थोड़ा से यहां से तो आप देख सकते हैं कि हमने कितना आज मुवमेंट कैप्चर किया है क्योंकि आज भारती एटल को शॉट करने का एक दिन था और इसमें एक अच्छी वेट भी कर सकते थे हम वन्स्टू टू से ज्यादा अदरवाविस आफने देखा होvernी एक हम वन्स्टू टू लेकर ही मार्केट से भाग जाते हैं क्योंकि वन्स्टू टू हमें रोज मिलता है बट वन्स्टू फोर हमें रोज साथ थे तो अभी थोड़ इसी मार्किंग करते हैं स्टॉप लॉस हमारा यहां पर था राइट और एंट्री हमारी यहां पर थी कि एंट्री इसको कर देटें ब्लीव और साइज छोटा करते है थोड़े और यह था अमारा टार्गेट यह था अमारा आज का टार्गेट तो चलो चलिए थोड़ इसी कलिकुलेशन करते हैं 546 पर एंट्री थी 546 पर एंट्री थी 532.40 पर एक्जिट था पता चलता है तेरह रोपे छे पैसे का प्रॉफिट बूक किया है पर शेर और तीन रुर्पे का स्टाप लॉस था तो हमारा डिस्क इस्टू रिवार्ड हो जाता है 1 इस्टू 4.53 तो यहांपर मैं मार्किंग जरता हूं इस्टू रिवार्ड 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 इस्टू रिवार्ट रिवार्ट तो अभी आप यह शूच रहे होंगे कि हमें कैसे पता चलता है कि कोई stock 1-4 वाला ट्रेड दे सकता है या कोई stock 1-2 वाला ही दे सकता है तो इसके लिए हमें अगर आपको 1-4 वाला ट्रेड लेना होता है तो उस stock की काफी दिन आपको वेट करने होती है आप regular stock में भी लेके जा सकते है तो जैसे कि यह हमारा भारती इटल बहुत दिनों से हमारी watch list में था और आज हमने इसको आज इसने हमारी action list में जगा बना ली थी तो इसलिए हमने इसको वेट ना करके मैंने अपना orders जब यह यहाँ पर खुला था पहले नो बज के 20-30 मिनट पर पहले यह orders और stop-loss लगा के छोड़ दिये थी right price यहाँ पर गया touch करके एकदम से वापस आया और आज के हमने तकरीबन open price पर हमने इसको exit कर दिया right तो एक छोटी सी announcement और करने वाला हूं friends मैं एक नई series शुरू करने वाला हूं क्योंकि बहुत सारे लोगों के मेरे पास mails messages आ रहे थे कि सर्फ volume analysis पर वीडियो बनाईएगा तो आपके लिए एक हम मैंने series शुरू करने का सोचा है volume analysis को delivery volume और volume को कैसे read करते हैं मैं उसकी एक proper series बनाऊंगा और पहली वीडियो आपको आने वाले एक दो दिन में मिल जाएगी वह totally free होगी कोई private वीडियो नहीं होगी वह पूरा publicly होगा और वहाँ पे अगर आप वह वीडियो देखके कोई आपके doubts भी आते हैं तो आप comment कर सकते हैं आपको उनके doubts के जवाब आपको definitely मिलेंगे तो यह एक थोड़ी खुशी की खुशी वाली खाबर है क्योंकि बहुत सारे मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं और जो मेरे फ्रेंड्स हैं जो मेरे भाई हैं वो मेरे को messages कर रहे हैं कि सर आप जैसे volume को analyze करते हो उस तरह हमें भी सिखाओ तो इसलिए हमने सोचा है कि एक volume है एक क्या बहुत सारी वीडियो बन एक एक छोटी छोटी वीडियो बनाके इसको कवर करने की कोशिश करेंगे और आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि आने वाले टाइम में बहुत ही जादा बहुत ही भैतरीन knowledge मिलने वाली है आपको इ आने वाले कुछ दिनों में और एक दो वीडियो पहले ही अभी एक दो दिन में launch होने वाली है तो होप करता हूँ आपको यह वाला मेरा concept कैसा लगा जो मैं सूच रहा हूं कि वॉल्यम अनलेसिस पे series बनाऊं तो अगर आपको अच्छा लगा तो मुझे comment करके बताईएगा कि बढ़िया काम कर रहा हूं मैं या फिर कुछ ऐसे ही कर रहा हूं तो comment जरूर कीजेगा और वीडियो को like जरूर कीजेगा subscribe कीजेगा और अपने दोस्तों के साथ share कीजेगा ठीक है तो इसमें हमने कमाया 1-4.5 का trade hope करता हूँ आप सभी लोगों को यह मेरा trade पसंद आया हो यह वो थी कि हम इसको live record नहीं कर पाई but no doubt मैं आपको screenshot अभी है जैसे regularly वीडियों के end में आपको screenshot मिलते हैं वैसी आपको अभी तर इसके screenshot मिल जाएंगी तो तब तक के लिए bye bye happy trading friends